क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है कवि जी, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है कवि जी, क्या बात है कवि जी, क्या बात है कवि जी।
जय जिनेंद्र बंधुओं, मैं कवि डॉक्टर राहुल जैन फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने कार्यक्रम में जिसका नाम है क्या बात है कवि जी, क्या बात है कवि जी। दोस्तों, हमेशा की तरह फिर से लेकर आ गया हूं कुछ नए कवियों को और उनकी कुछ तड़कती भड़कती नई नई कविताओं को। तो आइए आपकी मुलाकात कराते हैं हमारे आज के मेहमानों से। दोस्तों, बाबा महाकाल की धरती उज्जैन से आज हमारे बीच में हास्य व्यंग के एक महाकवि आए हुए हैं जिनका नाम है अशोक भाटी जी। और जिस तरह महाकाल की जब तीसरी आंख खुलती है तो आता है बवंडर, और इसीलिए उज्जैन की ही धरती से हमारे बीच में आया है एक हास्य व्यंग का बवंडर जिनका नाम होता है हिमांशु बवंडर। और इसके साथ ही झीलों की नगरी भोपाल से अपनी गीतों और गजलों को लेकर आ रही हैं ऋचा चौधरी सहर जी। कृष्ण बिहारी नूर साहब कहीं लिखते हैं कि गम मेरे साथ साथ बहुत दूर तक गए, मुझ में थकन न पाई तो बेचारे थक गए। पर दोस्तों, हम आज के कार्यक्रम की शुरुआत जिस कवि से करने जा रहे हैं वह गमों को थकाते नहीं हैं बल्कि उड़ा देते हैं, क्योंकि उनका नाम ही होता है हिमांशु बवंडर। अगर उनकी शैली और शिल्प की बात की जाए तो वह सभी कवियों से एकदम अलग है। दोस्तों, आपने सुना होगा कि बवंडर आते हैं, बवंडर जाते हैं, पर यह बवंडर जहां जाता है वहां छा जाता है और सभी के दिलों पर राज करने लगता है। तो आइए आपकी जोरदार तालियों के बीच में आपको हंसाने के लिए, ठहठहा के लगाने के लिए, मजबूर करने के लिए मैं आवाज देने जा रहा हूं हिमांशु बवंडर जी को।
नमस्कार, मैं कवि हिमांशु बवंडर बाबा महाकाल की नगरी उज्जैन मध्य प्रदेश से पारस चैनल के सभी दर्शकों को बहुत बहुत नमस्कार ज्ञापित करता हूं। आपकी भव्य और गरिमामय उपस्थिति को प्रणाम करता हूं। राहुल जी, आपने मुझे आपके इस कार्यक्रम में बुलाया, भगवान बहुत जल्दी आपको बुलाए।
आपको भी बुलाएंगे भैया।
नहीं, मतलब आपके दुख दूर करने के लिए, आपके कष्ट दूर करने के लिए, आपकी तकलीफें दूर करने के लिए। मैं हास्य व्यंग का कवि हूं। घर परिवार की बातों से आपके थके हुए चेहरों पर मुस्कुराहट बिखेरने का काम करता हूं। इससे ज्यादा मुझे कुछ भी नहीं आता। मैं ज्यादा टेंशन लेता भी नहीं हूं, क्योंकि टेंशन लेकर के मरने से अच्छा है कि मुस्कुरा करके जीना हम लोग सीख जाएं।
अच्छा, हाँ जी, सही बात।
दो तीन बातें आपके बीच में करना चाहता हूं राहुल जी। पिछले दिनों मुझसे एक लड़के ने पूछा बताओ विश्व महिला दिवस कब मनाया जाता है? मैंने कहा 8 मार्च को।
हाँ।
बोले और विश्व पुरुष दिवस? मैंने कहा 1 मई को। बोले पागल समझते हो, 1 मई को तो विश्व मजदूर दिवस होता है। मैंने कहा अंतर क्या है?
आहा।
स्थितियां परिस्थितियां बहुत खराब होती है सर। और मैं आपको बोलता हूं, पहले अपने दिल से प्रश्न करो, फिर अपने दिमाग से सोचो, और फिर करो वही जो पत्नी कह रही है।
हाँ। हम्म। वाह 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 वाह,
इससे ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं।
सही बात।
तो राहुल जी, मैं तो शादी के दूसरे ही दिन अपने वैवाहिक जीवन को सुचारू रूप से संचालित कैसे करे इसके गुण सीख गया था। वो क्या था कि शादी के पहले मेरी माँ जिस बेलन और चकलोटे पे खाना बनाती थी, उस चकलोटे की एक टांग टूटी थी। तो जब मेरी माँ रोटी बेलती थी तो उसमें से टक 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 ऐसी आवाज आया करती थी। शादी के दूसरे ही दिन पत्नी घुसी, आवाज आना बंद हो गई। मैं तुरंत किचन की तरफ दौड़ा। मैंने कहा इस चकलोटे का एक पैर टूटा हुआ था, इसमें से आवाज आती थी, इसमें से आवाज क्यों नहीं आ रही? वो तुरंत बोली, बोले मुझे जीवन में फोकट की ठक ठक फटफट पसंद नहीं है।
अच्छा,
मैंने इसकी दोनों टांगे तोड़ दी तो ये लेवल में हो गया। मुझे समझ में आ गया कि हिमांशु अगर अपने को अपनी सलामत रखनी है तो इसको टक टक पटपट पसंद नहीं है। तो दो तीन छोटी छोटी बातें आपके बीच में करता हूं कि एक हर पुरुष की हालत क्या हो गई है, सुनिएगा कि काहे का आतंकवाद बम से बड़े हैं गम, जिंदगी हमारी ये भूचाल जैसी हो गई।
सही बात है भाई, सही है, सही है, वाह वाह जी।
फटा पेंट फटी जेब और गाड़ी की सीट फटी, नित नए भूकंप बवाल जैसी हो गई। और तनख्वाह हमारी किश्ते ही खा जाती सारी, लंगड़ा के चल रही लंगड़ी चाल जैसी हो गई। और ना मुसीबत जा रही है ना बबीता आ रही है, जिंदगी हमारी जेठालाल जैसी हो गई।
आहा, वाह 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 वाह,
जिंदगी हमारी। राहुल जी आपका ठहाका निकला, यकीनन आपकी जिंदगी भी वैसी ही है जैसी मेरी है। चलिए मैं एक दो छोटी छोटी बात आपके बीच में करता हूं। एक मैं आपको किस्सा सुनाता हूं कि सुबह सुबह पत्नी ने मारी लात, बोले हाय कैसे निभाऊं इस गधे के साथ।
स्वागत।
मैंने कहा तूने लात मारी है तो गधा मैं नहीं हूं, तू गधी है, बताओ क्या काम है। भुनभुना कर बोली कि उठ जाओ, स्विच में प्लग लगाओ और गीजर चलाओ। मैं भी उठा, स्विच में प्लग लगाया, बाकी स्विच ऑन करना भूल गया, न जाने किन ख्यालों में झूल गया। आधे घंटे बाद की घटना बताते हुए आ रही है मुझे शर्म सी। पूरे आधे घंटे बाद पत्नी गीजर से ज्यादा गर्म थी।
आहा,
पूरे आधे घंटे बाद पत्नी गीजर से ज्यादा गर्म थी। खैर वो घड़ी गई, वो चौघड़िया गया। अब दोपहर के समय गुनगुना रहा था अपने बीवी के धोए हुए कपड़े सुखा रहा था। कपड़े सुखाते सुखाते मुझे पड़ोसन ने देखा, फिर और एक मुस्कुराहट का तोहफा मेरी तरफ फेंका। कपड़े सुखाते सुखाते मुझे पड़ोसन ने देखा और एक मुस्कुराहट का तोहफा मेरी तरफ फेंका। मैंने कहा बस मैं तेरे मोहपाश में बिल्कुल नहीं आऊंगा, तू भले ही मुस्कुराते मुस्कुराते मुझे गले लगा ले, पर तेरे कपड़े बिल्कुल नहीं सुखाऊंगा।
<laughs>
जी मैं जानता हूं राहुल जी, मैं एक चीज हर जगह कहता हूं कि पुरुष बहुत भोले होते हैं, और मैं हर जगह ये प्रूफ भी कर देता हूं कि पुरुष बहुत भोले होते हैं, क्योंकि सरकार लिख देती है, लिख रही है ना, बेटी बचाओ बेटी बचाओ।
सही बात है भाई,
हम लड़के गंगा जी की बाढ़ में बह के थोड़ी आए हैं। फिर नीचे लिखा उन्होंने बेटी पढ़ाओ। मैंने पूछा क्यों पढ़ाओ, तो एक सभ्य पुरुष बोले, बोले एक लड़की पढ़ लेती है तो परिवार के चार लोगों को शिक्षित करके छोड़ती है। मैंने कहा भाई साहब इसी का टेंशन है, उसके पीछे कॉलेज के चालीस लड़के फेल हो जाते हैं, उनका दुख दर्द कोई नहीं देखता।
<laughs> सही है भाई,
नहीं, मैं आपको हकीकत बात बता रहा हूं, मेरा कोई पर्सनल लड़ाई नहीं है, मेरा कोई व्यक्तिगत मतभेद, मतभेद नहीं है किसी महिला से, पर मैं ये चाहता हूं कि आप अगर लड़कों में अजीत देखते हैं ना, तो लड़कियों में भी अरुणा ईरानी देखने की नीयत रखें। चार पांच पंक्तियां पढ़ता हूं, अगर आपको बात अच्छी लगे, सच्ची लगे तो बताइएगा, क्योंकि भगवान ने सबसे शक्तिशाली कृति कोई इस संसार में रची तो वो महिला थी, और आज वो महिला पुरुषों की बराबरी कर रही है।
सही बात, हाँ सही बात भाई,
ये बात गलत है, सुनिएगा।
स्वागत है भाई।
रावण का अहंकार कंस जैसा क्रोध है तो कालकूट मंथरा की बोली का भी देखिए। मारीच का छल और अहि बल देखते तो वार पूतना की विष चोली का भी देखिए। और खर दूषण यदि सामाजिक प्रदूषण है, काम काज ताड़का की टोली का भी देखिए। लंकनी व सुरसा या चंचला केकसी सुता, बदले में धधकती होली का भी देखिए, बदले में धधकती होली का भी देखिए।
वाह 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 वाह,
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।
बहुत सुंदर भाई। दोस्तों ये थे हिमांशु बवंडर जी, जो कि अपने साथ हास्य व्यंग की आंधियां लेकर चल रहे थे, और इनकी आंधियों ने यदि आपके गमों को और उदासी को जरा सी देर के लिए भी उड़ाया है तो कह दीजिए Kya Baat Hai Kavi Ji, Kya Baat Hai Kavi Ji. राधेश्याम प्रगल्भ जी कहीं लिखते हैं कि दिन के उजेरे में ना करो ऐसा कोई काम, नींद जो ना आए तो मैं रात के अंधेरे में, और रात के अंधेरे में ना करो ऐसा कोई काम, मुंह जो छुपाते फिरो दिन के उजेरे में। पर दोस्तों आज हम जिस कवित्री को लेकर आए हैं वो अपने गीतों से और गजलों से अंधेरी रात में भी दिन का उजाला कर सकती हैं। दोस्तों उन्होंने बहुत ही कम समय में दुनिया भर के लोगों पर अपनी छाप छोड़ी है तो आइए दोस्तों, झीलों की नगरी भोपाल से अपनी गीतों की झील से कुछ बूंदें लेकर आ रही हैं ऋचा चौधरी शहर जी। तो आइए आपकी जोरदार तालियों के बीच में आमंत्रित करता हूं ऋचा चौधरी शहर जी को।
नमस्कार, मैं ऋचा चौधरी शहर भोपाल मध्य प्रदेश से आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। सर्वप्रथम मैं paras TV channel का धन्यवाद करती हूँ और भाई राहुल जैन का धन्यवाद करती हूँ। अब मैं यहाँ से अपनी काव्य यात्रा प्रारंभ करती हूँ।
स्वागत है जी, स्वागत है, स्वागत है,
सर्वप्रथम एक गज़ल के साथ आप सभी को जोड़ने का प्रयास करूँगी। तरन्नुम में ये गज़ल मैं आपको सुनाऊंगी, सुनिएगा।
स्वागत है जी, स्वागत है।
मोहब्बत से महकता ये नज़ारा खूबसूरत है, मोहब्बत से महकता ये नज़ारा खूबसूरत है, तुम्हें पाकर ये लगता है ज़माना खूबसूरत है, तुम्हें पाकर ये लगता है ज़माना खूबसूरत है।
वाह वाह वाह
फलक के चांद को जाकर बताओ जहां वालों, फलक के चांद को जाकर बताओ जहां वालों, मेरा महबूब उससे भी ज़्यादा खूबसूरत है, तुम्हें पाकर ये लगता है ज़माना खूबसूरत है।
वाह जी वाह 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 वाह,
तुम्हारी चिट्ठियाँ जिसको सदा पढ़कर सुनाता था, तुम्हारी चिट्ठियाँ जिसको सदा पढ़कर सुनाता था, मेरे आंगन का वो पीपल पुराना खूबसूरत है, तुम्हें पाकर ये लगता है ज़माना खूबसूरत है।
बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, वाह वाह वाह
मोहब्बत से महकता ये नज़ारा खूबसूरत है।
वाह जी वाह वाह।
कभी इजहार पर मेरे झुका ली थी नजर तुमने, कभी इजहार पर मेरे झुका ली थी नजर तुमने कि कच्ची उम्र का पहला इशारा खूबसूरत है, कि कच्ची उम्र का पहला इशारा खूबसूरत है।
अरे वाह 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 वाह, क्या बात,
मोहब्बत से महकता ये नज़ारा खूबसूरत है, तुम्हें पाकर ये लगता है ज़माना खूबसूरत है। मोहब्बत में मोहब्बत से किए वादों से भी ज़्यादा, मोहब्बत में मोहब्बत से किए वादों से भी ज़्यादा, किए वादे निभाने का इरादा खूबसूरत है, किए वादे निभाने का इरादा खूबसूरत है।
वाह जी वाह, बहुत खूब, बहुत खूब।
मोहब्बत से महकता ये नज़ारा खूबसूरत है, तुम्हें पाकर ये लगता है ज़माना खूबसूरत है। सनम एक घर बनाया था कभी जो रेत से तुमने, सनम एक घर बनाया था कभी जो रेत से तुमने, उसी से ही समंदर का किनारा खूबसूरत है।
अरे वाह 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 वाह,
तुम्हें पाकर ये लगता है ज़माना खूबसूरत है।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, वाह वाह वाह,
मोहब्बत से महकता ये नज़ारा खूबसूरत है। किसी दुल्हन बनी लड़की के रानी हार के जैसे, किसी दुल्हन बनी लड़की के रानी हार के जैसे, सहर तेरे गले की फूल माला खूबसूरत है।
आहा, अरे वाह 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 वाह,
सहर तेरे गले की फूल माला खूबसूरत है, मोहब्बत से महकता ये नज़ारा खूबसूरत है, तुम्हें पाकर ये लगता है ज़माना खूबसूरत है।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, वाह वाह वाह, बहुत खूब, बहुत
बहुत शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों ये थी ऋचा चौधरी सहर जी, जो कि अपनी मनमोहक आवाज के साथ आपके बीच में लेकर आई थी बेहतरीन शेर और शायरी और गजल। यदि इनकी गजलों ने आपको छुआ है, आपके दिल को छुआ है, तो कह दीजिए क्या बात है कवि जी, क्या बात है कवि जी। तो आइए दोस्तों, अब मैं जिस बड़े कवि को बुलाने जा रहा हूं वह अपने आप में कविता की पाठशाला है। वह जन्म से तो जैन नहीं है पर कर्म से जैन है। जहां एक तरफ उनकी कविताओं और उनके चरित्र में जैन दर्शन का मर्म दिखाई देता है, वहीं दूसरी तरफ उनकी हास्य व्यंग की प्रस्तुति उन्हें अंतरराष्ट्रीय स्तर पर स्थापित करती है, प्रतिष्ठा दिलाती है। तो आइए उस बड़े कवि को, उस हास्य व्यंग के महाकवि को आवाज देने जा रहा हूं, जिनका नाम होता है श्री अशोक भाटी जी। और एक बड़े कवि को बुलाने जा रहा हूं तो कुछ मोटिवेशनल की पंक्तियां होना चाहिए, तो अपनी चार मोटिवेशनल पंक्तियों के साथ उन्हें आवाज देता हूं कि चांद सितारे हीरे मोती कदमों में, कि चांद सितारे हीरे मोती कदमों में, दम हो तो ये दुनिया होती कदमों में। और सच में, सच में यदि पुरुषार्थ किया होता पूरा, सच में यदि पुरुषार्थ किया होता पूरा, टूटी फूटी किस्मत रोती कदमों में, टूटी फूटी किस्मत रोती कदमों में। तो आइए दोस्तों, आपकी दनादन तालियों के बीच में आमंत्रित करने जा रहा हूं अशोक भाटी जी को।
नमस्कार, मैं कवि अशोक भाटी उज्जैन पारस चैनल के paras channel के समस्त दर्शकों का अभिवादन करता हूं। भाई राहुल जैन ने जो एक ये सकारात्मक कविताओं का, निर्दोष हास्य की कविताओं का जो ये प्रयोजन शुरू किया है, इसके लिए उन्हें बहुत बहुत बधाई। मैं सबसे पहले, भारत आध्यात्म और दर्शन का देश है।
बहुत आभार सर।
हमारे यहाँ हिंदुस्तान में जो धर्म है, हिंदू धर्म यानी सनातन धर्म, Jain dharm, बौद्ध धर्म, सिख धर्म। हम यदि jain dharm की बात करें तो हम ये देखेंगे कि तीर्थंकरों की एक लंबी श्रृंखला रही है, वर्तमान, बीती और आगामी। मैं आपको त्रिकाल चौबीसी सुनाता हूं।
वाह वाह वाह, स्वागत है सर।
प्रस्तुत है प्रथम चौबीसी।
तीर्थंकरों के भाल पे चंदन, ऋषभ अजित संभव अभिनंदन, सुमिति पद्म सुपार्श्व नमामि, चंद्र सुविधि शीतल प्रणामी, श्रेयांश वासु पूज्य विमल नमस्तु, अनंत धर्म शांति और कुंथु, अरमली मुनि सुव्रत नमी, नेमिनाथ पावन प्राचीर, तेईसवें प्रभु पार्श्वनाथ और चौबीसवें mahaveer.
वाह वाह, जय हो,
प्रस्तुत है आगामी चौबीसी। नमन चौबीसी आवती, रखूं चरण में माथ, महापद्य सुरप्रभ सुप्रभ और स्वयं प्रभनाथ। सव्युधि प्रभु तुम कृपा करो, जय उदय प्रभुदेव, उदंक प्रश्न कीर्ति जय कीर्ति प्रभु, पूर्ण बुद्धि महादेव। निकषाय विमल बहुल, निर्मल हरो कलेश, क्षमा सिंधु और दया निधि, चित्रगुप्ति परिमेश। नमोस्तु समाधि गुप्ति प्रभु, नाथ स्वयंभु कंदर्प, विनती जय विमलेश प्रभु, दिव्य हरे सब दर्प। तो तीर्थंकर आलोक से, तीर्थंकर आलोक से जगमग पूर्ण दिगंत, चौबीसवें करुणामयी तीर्थंकर वीर अनंत।
जय हो।
और अब प्रस्तुत है बीती चौबीसी।
अद्भुत अद्भुत अद्भुत,
चरण वंदना मैं करूं, पीऊं नेह का नीर, कृपावंत निर्वाण प्रथम, सागर गहन गंभीर। महासाधु विमल देव, शुद्धार सुधीर दे लाभ, प्रभु श्री दत्त विकार हरे, कर दूर अहम सिद्धाब। अमल देव उद्धार देव, अग्नि संयम नाथ, शिवगण पुष्पांजलि प्रभु, रहे चरण में माथ। उत्साह जेती परम ज्ञानेश्वर और प्रभु विमलेश, हिंसक भी जपले अगर मन हिंसा रहे न शेष। प्रभु यशोधर कृष्णमती ज्ञानमती मति शुद्ध, इनके पथ पर जो चले भूल जाए सब युद्ध। तो तेईसवें श्री भद प्रभु रखूं चरण में शीश, अनंत वीर की जय बोलो, पूर्ण होए चौबीस, पूर्ण होए चौबीस।
जय हो। क्या बात है, क्या बात,
बहुत बहुत धन्यवाद। और अब प्रस्तुत है हास्य व्यंग्य के तीन छोटी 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 मिसाइलें। पति पत्नी के संवाद होते हैं तो अक्सर हास्य पैदा हो जाया करता है। एक पत्नी ने पति से कहा, प्राणनाथ, पिछले जन्म में, पिछले जन्मदिन पर आपने मुझे लोहे के पलंग का दिया था उपहार। एक पत्नी ने पति से कहा, प्राणनाथ, पिछले जन्मदिन पर आपने मुझे लोहे के पलंग का दिया था उपहार, इस जन्मदिन पर क्या है देने का विचार? तो पति बोला, पति बोला मैं इस जन्मदिन पर उपहार देने के सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाला हूं। पिछली बार लोहे का पलंग दिया था, इस बार उसमें करंट छोड़ने वाला हूं।
वाह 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 वाह,
बहुत बहुत धन्यवाद। और देखिए दूसरी मिसाइल प्रस्तुत है। नगर की कुछ बहुएं बैठ गई महफिल जमा के, खूब उड़ाई दावत और खूब लगाए ठहाके। फिर प्रस्ताव पास किया अपनी अपनी सासू माओ को तीर्थ यात्रा पर भिजवाने का, अपनी अपनी सासू माओ को तीर्थ यात्रा पर भिजवाने का, यानी ढेर सारा पुण्य कमाने का। तो सारी बहुओं ने अपनी सासुओं को एक बस में बिठाया और तीर्थ पर भिजवाया, पर हायरी किस्मत, कुछ ही दूर चलकर बस दुर्घटनाग्रस्त हो गई। सुनते ही सारी बहुएं मस्त हो गई।
सुनते ही सारी बहुएं मस्त हो गई, क्योंकि सड़क किनारे थी गहरी खाई। सारी साँसें भगवान को प्यारी हो गई, एक भी बचने नहीं पाई। बहुएँ इकट्ठा होकर रोने लगी, अपने नकली आंसुओं से अपना दामन भिगोने लगी। एक बहू तो बहुत ही तेज तेज रो रही थी, उसे देखकर एक श्रीमान को हैरानी हो रही थी। श्रीमान जी ने पूछा, इतने तेज रोने का कारण? तो छाती माथे कूटती महिला ने किया प्रश्न का निवारण कि मेरे हिसाब से तो रिश्तों की डोर टूट गई थी, किस्मत मुझसे रूठ गई थी। मेरे हिसाब से तो रिश्तों की डोर टूट गई थी, किस्मत मुझसे रूठ गई थी। क्या बताऊँ भाई साहब, मेरी तो सास की बसी छूट गई थी।
अरे वाह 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 वाह, आह
जी बहुत बहुत धन्यवाद। और प्रस्तुत है अब तीसरी मिसाइल। एक पार्क में एक युवक युवती प्यार के रसायन शास्त्र का प्रैक्टिकल कर रहे थे। तभी गश्त लगाते पुलिस वाले ने आकर टोका, सेमी सांस्कृतिक गतिविधि करने से रोका। बोला, शादी के पहले ही प्रेम का इजहार, क्या सोचेगा तुम दोनों का परिवार? युवक बोला, सर आपको गलतफहमी हो गई है, हमारे मामले में आपका बयान जुदा है, हम दोनों तो पहले से ही शादीशुदा हैं, अशांत मन को प्रसन्न कर रहे हैं और पार्क में बैठे बैठे भजन और कीर्तन कर रहे हैं। तो सिपाही बोला, सिपाही बोला शादीशुदा हो तो घर पर जाइए और वहीं पर जाकर झांझ मजीरे बजाइए। तो युवक बोला, बाप रे बाप, क्या बात करते हैं आप, यदि घर पर जाकर किया प्रेमालाप तो बहुत बड़ी आफत आ जाएगी, इसका पति इसे मार डालेगा और मेरी पत्नी मुझे खा जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद।
खतरनाक खतरनाक। <laughs> तो दोस्तों ये थे अशोक भाटी जी, जहाँ एक तरफ उन्होंने त्रिकाल चौबीसी पर एक बेहतरीन कविता प्रस्तुत की, वहीं साथ में हास्य व्यंग की छोटी-छोटी पर मारक मिसाइलें भी आपके ऊपर फेंकी। यदि आपकी उनकी इतनी दमदार प्रस्तुति में मजा आया है, जो कि आया ही होगा, फिर तो कह दीजिए क्या बात है कवि जी, क्या बात है कवि जी। दोस्तों इस कोरोना काल में जहाँ एक तरफ तो हमने इंसानों के रूप में हैवान देखे जिन्होंने छोटी-छोटी मगर जरूरी चीजों की कालाबाजारी और लूट की, वहीं दूसरी ओर हमने इंसानों के भेष में भगवान भी देखे जिन्होंने अपना सर्वस्व न्यौछावर कर अपना तन मन धन लगाकर लोगों की मदद की। और मुझे बड़ा गर्व होता है हमारे स्यादवाद युवा क्लब के साथियों पर जिन्होंने दिल्ली एनसीआर में कोरोना पीड़ित लोगों की बहुत मदद की है। जब ऐसे दो प्रकार के इंसान मैं एक ही समाज में देखता हूं, एक ही जगह पर देखता हूं, तब मुझे अपनी चार पंक्तियाँ याद आती हैं। मदद के एक तृण से भी किसी को हौसला होगा, मगर तुम तोड़ते हो वो किसी का घोंसला होगा। कि मदद के एक तृण से भी किसी को हौसला होगा, मगर तुम तोड़ते हो वो किसी का घोंसला होगा। और खड़े कर लो भले तुम फौज कितने भी वकीलों की, खड़े खड़े कर लो भले तुम फौज कितने भी वकीलों की, अदालत वक्त की बैठेगी तो बस फैसला होगा, अदालत वक्त की बैठेगी तो बस फैसला होगा। तो आइए दोस्तों, इन्हीं चार पंक्तियों के साथ आज का कार्यक्रम यहीं समाप्त करते हैं और अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय जिनेंद्र।
Kya Baat Hai Kavi Ji Kya Baat है।